आज की इस वीडियो में आपको L&t की तरफ से बहुत बड़ी बम्पर वैकेंसी है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। L&t बहुत बड़ी कंपनी आपको पता होगा, बहुत सारे सेक्टर में इनकी कंपनीज हैं, एमएनसी है, मल्टीनेशनल कंपनी है। इसके तरफ से अभी बहुत बड़ी वैकेंसी निकल कर आ रही है, जिसमें कि डीईटी डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की भी वैकेंसी है। और इसके बाद आपका जो भी जेई के पोस्ट पे होता है डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग, आपको पता होगा, इसमें जेई के लेवल का जॉब्स आपको मिलती है। और उसके बाद और भी सारे पोस्ट है जिसमें कि बी बी टेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, जेई के लेवल का भी जॉब्स है और एई के लेवल का भी जॉब्स है। तो जिसमें आप एलिजिबल होंगे, जिसमें आप इंटरेस्टेड होंगे, उसमें अप्लाई कर लीजिएगा। फ्रेशर वालों के लिए वैकेंसी है और अगर आपके पास एक्सपीरियंस होगा तो आपके लिए भी वैकेंसी है। और बहुत सारे ब्रांच है, सभी के लिए मैं आपको बताऊंगा। इनमें से जिस भी ब्रांच लेवल हो सभी ब्रांच के लिए यहाँ पर दिया गया, जैसे कि civil, mechanical, electrical, electronics, instrumentation, control, सभी के लिए यहाँ पर दिया गया। आप उसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, जरूर से इसको अप्लाई कीजिएगा। कैसे इसको अप्लाई करना है वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में दिखा भी दूंगा, बता भी दूंगा। अगर अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए, जिनसे कि मुझे मोटिवेशन मिलती रहती है आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन यहाँ पर लाने के लिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है, तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने Telegram पर, इंस्टाग्राम पर, WhatsApp Groups में डाल देता हूँ, तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले। सबसे पहले तो मैं आपको डिप्लोमा वालों के लिए जो डी टी की पोस्ट की वैकेंसी है Larsen and Toubro L and T की तरफ से, उसके बारे में आपको बताऊंगा। उसके बाद बी बी टेक वालों के लिए बताऊंगा। यहाँ पर देख सकते हैं, fresh diploma holders secure your future with the best L and T is hiring. तो L&t में सभी का सपना होता है, जो भी डिप्लोमा होल्डर्स हैं, अगर आपको L&t में जॉब्स हो जाता है तो ये आपको आपके लिए गवर्नमेंट जॉब से बिल्कुल कम नहीं है। आपको एक गवर्नमेंट जॉब्स की तरफ फैसिलिटी प्रोवाइड करेगी L&t, और जितनी ज़्यादा आपको उसमें एक्सपीरियंस होगा उतनी ही नंबर ऑफ सैलरी यहाँ पर आपको बढ़ने वाली है। तो L&t में डिप्लोमा वालों के लिए या बी बी टेक वालों के लिए बहुत ही अच्छा सिक्योर है आपका करियर। जरूर से आप इसमें ट्राई कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको इसमें हो जाता है तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं कैंपस रिक्रूटमेंट है, डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का पोस्ट है। इससे पहले भी मैं आपको बताया था, फिर से मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं, तो जरूर से इसमें अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पर जो आपका ब्रांचेज रहने वाली है, civil, electrical, mechanical, mechatronics, electricals, electronics and communication, electronics and instrumentation, automobile, environmental, health and safety, computer science, information technology, mining, instrumentation and control, chemical और मेटलर्जी। ये सभी ब्रांच से अगर आप डिप्लोमा कर रखे हैं तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। L&t जो है प्रत्येक साल D T diploma engineer training के पोस्ट पे और जीटी ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग दोनों के पोस्ट पे वैकेंसी निकालती है। तो अभी ये 2023 की आपको डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के पोस्ट पे वैकेंसी अभी निकल चुकी है और जीटी के लिए आगे आएगी, तो जब भी इसका आएगी तो मैं आपको ज़रूर से बता दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं we At Larsen and Toubro are looking for young dynamic aspiring minds and diploma engineer trainee. This could be your opportunity of a lifetime if you are pursuing your final year diploma graduation from recognized Indian Polytechnic College and ready to graduate in April May 2023 in any of the following streams. तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है यहाँ पर दिया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो टेंथ ऑफ अप्रैल 2023 से पहले ज़रूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा। जो भी कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे उन लोगों को ये बाद में इन्फॉर्म करेंगे, जो कि आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। We will inform you if you are shortlisted. Do refer to the above link for the eligibility guideline and instruction before applying. तो इसको कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में दिखा भी दूंगा, बता भी दूंगा, तो आप उसको लिंक पर क्लिक करके ज़रूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा। ये दूसरा वैकेंसी है जो L&t की तरफ से ही आ रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं walk in interview for L and T M H I power boiler private limited. इसके तरफ से आपको ये वैकेंसी देखने के लिए मिल रही है। ये इसका नोटिफिकेशन है और यहाँ पर भी आप L&t का लोगो देख सकते हैं। तो इनके तरफ से वैकेंसी अभी आउट की गई है। अभी हायर कर रहे हैं वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर for its design engineering department at Faridabad office. Come and join our growth journey. तो यहाँ पर जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, जरूर से इसमें अप्लाई कर लीजिएगा। यहाँ पर all positions are based out of Faridabad. यहाँ पर आपको कुछ दिन पहले मेरे क-, जो सब्सक्राइबर्स हैं कमेंट कर रहे थे कि मैकेनिकल वालों के लिए बताइए, तो अभी यहाँ पर देख सकते हैं मैकेनिकल वालों के लिए वैकेंसी है। तो आप ज-, जो भी आपका ब्रांच है, क्वालिफिकेशन है, कमेंट में बताते रहिए आपके पास कितने ईयर का एक्सपीरियंस है, फ्रेशर हैं कि आपके पास कितने ईयर का एक्सपीरियंस है। कमेंट सेक्शन में जैसे बताते रहेंगे कौन से ब्रांच से आप कर रखे हैं डिप्लोमा, बी बी टेक या कौन से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, तो मैं आपके लिए जो भी वैकेंसी आती रहेंगी आपको मैं बताने की पूरी कोशिश करूँगा। यहाँ पर जो पहला नंबर पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर का पोस्ट है, जिसमें यहाँ पर ये पोजीशन आईडी दिया गया और बी बी टेक अगर आप मैकेनिकल से कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। आपके पास 5 से 10 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर मैनेजर एग्जीक्यूटिव इंजीनियरिंग का है, जिसमें बी बी टेक मैकेनिकल से होना चाहिए और इसमें 8 से 10 ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। असिस्टेंट मैनेजर का है, जिसमें बी बी टेक मैकेनिकल से 5 से 7 ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पर रिक्वायर्ड है। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर इंजीनियर प्रोसेस इंजीनियरिंग के लिए फील्ड में है, जिसमें B B tech qualification required है और 4 से 7 ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पर इन्होंने मांगा है। Next vacancy engineer process engineering के लिए, जिसमें बी बी टेक 3 से 5 ईयर का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आता है डिप्लोमा और बी बी टेक दोनों वालों के लिए है, जैसे कि यहाँ पर three D modeller boiler plan layout के लिए है, जिसमें कि बी बी टेक कर रखे हैं मैकेनिकल से या डिप्लोमा कर रखे हैं मैकेनिकल से तो भी अप्लाई कर पाएंगे। 4 से 8 ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। और स्ट्रेस एनालिस्ट या डिजाइन इंजीनियर और थ्री डी एडमिनिस्ट्रेशन का एडमिनिस्ट्रेटर का वैकेंसी है, जिसमें बी बी टेक या डिप्लोमा अगर आप मैकेनिकल से कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन है वो इंटरव्यू के आधार पर होने वाली है, जिसमें कि यहाँ पर वेन्यू दिया गया है Larsen and Toubro limited near Sarai metro station Faridabad, ये इसका वेन्यू दिया गया है, यहाँ पर आपको जाना होगा। और डेट एंड टाइम भी दिया गया है seventh of April 2023 दस बजे आपको वहाँ पर पहुँचना है और कॉन्टैक्ट पर्सन यहाँ पर दिया गया मिस्टर आनंद शंकर, इनसे कॉन्टैक्ट करना है। तो ये इसका वैकेंसी का डिटेल्स है, इसको अप्लाई कर कहीं भी अप्लाई नहीं करना है, बस आपको ये वेन्यू पर जाना होगा। अब बात करते हैं कि अगर आप डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको लार्सन एंड टुब्रो के Official Website पर आ जाना है, करियर सेक्शन में आ जाना है और उसके बाद कैंपस रिक्रूटमेंट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में आ जाएगा, जिसको स्क्रॉल करने पर नीचे में आपको लिंक दिखेगा अप्लाई करने का, देख सकते हैं डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का यहाँ पर लिंक है। उसके बाद यहाँ पर आपको ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का भी पोस्ट आता है, पोस्ट ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का भी आता है, जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग का भी आता है। तो जब भी ये वैकेंसी सब आएंगी तो मैं आपको ज़रूर से इन्फॉर्म कर दूंगा। उसके लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखिए और Telegram चैनल से ज्वाइन होकर के रहिए, WhatsApp Group से ज्वाइन होकर के रहिए, कहीं पर भी आप कोई भी अपडेट मिस नहीं करोगे। तो यहाँ पर डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग वालों को अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको click here for current opening का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में आएगा, जिसमें कि बेसिक से डिटेल्स यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे एप्लीकेशन फॉर्म का। तो यहाँ पर आपको कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री से सिक्स सेमेस्टर डिप्लोमा कोर्स आपका होना चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ के बाद। आपका जो डिप्लोमा है वो तीस जून दो हज़ार तेईस तक भी पास होना चाहिए। तो जो भी कैंडिडेट फाइनल ईयर में है वो लोग भी इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका डिप्लोमा के बाद ग्रेजुएशन नहीं होना चाहिए, सैंडविच कोर्स से आपका नहीं होना चाहिए, आपका जो डिप्लोमा है एक फर्स्ट अटेम्प्ट में क्वालिफाई होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क के साथ। उसके बाद कोई भी बैकलॉग नहीं होना चाहिए, कोई भी एरर नहीं होना चाहिए। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक सात दो हज़ार एक के बीच उसके बाद और तीस छः दो हज़ार पाँच के बीच में लाई करना चाहिए। इसमें ओनली इंडियन नेशनल्स से जो बिलोंग करते हैं वही लोग एलिजिबल हैं, फॉरेन नेशनल से इसमें एलिजिबल नहीं है, ये लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप अप्लाई करने के लिए आओगे तो सबसे पहले प्रोफाइल फोटो यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा, किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, आपका आधार कार्ड पे नाम क्या है, ये सभी कुछ यहाँ पर डालना है। उसके बाद आधार नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालना है, mobile number, date of birth और जेंडर। उसके बाद टेंथ में आपका जो भी यहाँ पर डिटेल्स हैं सभी कुछ फिल करना है। उसके बाद ट्वेल्थ में अगर आप किए हैं तो यहाँ पर डालिए, नहीं तो डिप्लोमा का जो भी आप कॉलेज से किए हैं, कितने नंबर ऑफ मार्क आया है, कि किस मोड से किए हैं, रेगुलर मोड से। उसके बाद यहाँ पर आपको रिज्यूम अपलोड करना है और उसके बाद सभी चेक बॉक्स को यहाँ पर चेक कर देना है और नीचे में आपको अप्लाई का बटन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद सिंपल प्रोसेस है, उसके बाद कुछ भी नहीं करना, ये फॉर्म आपका सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो I hope आप इसको समझे होंगे। इसी तरीके से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो अभी अब अगर अभी तक भी चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी कोई वीडियो आएगी तो यहाँ पर आपको जरूर से मिलेगी, कोई भी अपडेट आप मिस नहीं करोगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।